निर्मला पंथ नेपाल की 13 साल की बच्ची निर्मला पंथ जिसका की दो साल पहले रेप हुआ और रेप करने के बाद उसका मर्डर कर दिया गया वो बच्ची अपनी बेस्ट फिंड के घर अपना हूवा करने गई थी और उसके बाद जब वो घर आ रही थी तो कुछ दरिंदों ने मिलकर बीच सड़क में उसके साथ रेप जैसा गंदा और गिनावना काम किया आखेर कार उस 13 साल की बच्ची का क्या गजूर था कि उस बच्ची के साथ ऐसा गंदा और गिनावना काम किया और तो और रेप करने के बाद उस बच्ची का मर्डर करके उसे किसी खेट पे फैंक दिया गया हर बार वुमेन सेफटी की बात होती है मगर सेफटी के नाम पे कुछ चीज देखने को नहीं मिलती पता नहीं कब आएगा वो दिन जब लड़किया बेख़ा फोकल खूम सकेंगी और सही सलामत अपने घर लोट सकेंगी रिक्वेस्ट है नेपाल गवर्मेंट से कि उस बच्ची के माबाप को और उस बच्ची को इंसाफ मिले और जल से जल मिले